हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? बहुत दिन के बाद मैंने एक वीडियो लेके आई हूँ। मैंने बहुत टाइम से वीडियो बनाया नहीं क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था इसके लिए। तो आज बनाने को जा रही हूँ, जा नहीं रही हूँ, आज बना रही हूँ पुलाव। और मैं नहीं बनाऊंगी, हमारा बाजू वाली भाभी बनाएगी। तो आप लोग ज़रूर देखते रहना, लास्ट तक वीडियो देखते रहो। और कैसे बनाएगा मुझे भी नहीं पता, तो मैं भी देखूंगी और आप लोग भी देखो। ये पहले से हमने किया हुआ मसाला, पूरा गरम मसाला जो है ना पहले से रखा हुआ है। यहाँ पे अभी थोड़ा मतलब घट हो गया, इसके लिए पानी मिक्स किया। बाद में कुकर थोड़ा गर्म होने को डाला, अभी ऑयल डालेगा। बाद में क्या जो ऑयल है ना गर्म होने के बाद, अभी गर्म हो गया तो अनियन हमने पहले से कट करके रखा था, तो अनियन ब्राउन होने तक फ्राई करेगा बोल रहा है। पता नहीं कैसा करेगा, मुझे नहीं मालूम क्योंकि मैंने कभी पुलाव नहीं बनाया। एक दो बार बनाया था लेकिन अलग तरीके से बनाया थे, तो इसके लिए तो आप लोग देखते रहो मेरा वीडियो। और मैंने अभी तक जितना भी वीडियो बनाया है कहीं पे भी मैंने हिंदी में वॉइस नहीं किया था, अभी फर्स्ट टाइम, क्योंकि मेरा हिंदी भी थोड़ा गड़बड़ है, लोग ऐसा बताते पता नहीं, लेकिन आप लोगों को ऐसा लगता है ख़राब है तो आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए। और मेरा जितना भी दोस्त लोग हैं सब लोग बताते कि ये मेरा लैंग्वेज समझ में नहीं आते, इसके लिए मैं हिंदी में ये कर रही हूँ, वॉइस डाल रही हूँ। अभी से जितना भी वीडियो अपलोड करेंगे सब में मैं हिंदी में वॉइस डालने के लिए कोशिश करूँगी। अभी कांदा जो है हमारा ब्राउन हो गया, तो अभी जितना मसाला करके रखा था वो मसाला ऐड करेगी भाभी, ऐड करेगी बोल रहा था। तो ओके, मैंने भाभी को बता रही थी, आप बताइए क्योंकि आप भी आप बना रहे हैं तो आप बता दीजिए क्या क्या डालने वाले हैं। लेकिन भाभी बता रही थी वो बता नहीं सकता, वो उसका शक्ल भी नहीं दिखा सकता है क्योंकि भैया गुस्सा करेगा, और इसके लिए, और भाभी को शर्म भी आ रहा था, इसके लिए मैंने भाभी का शक्ल नहीं दिखा रही। और भाभी मतलब भाभी भी नहीं बता रहे, मैं ही बता रही हूँ जितना भी होता है। अभी ये क्या हुआ, हल्दी पाउडर डाला, नमक, फिर धनिया पाउडर, ये सब ऐड किया। मसाला भी पहले से जो करके रखा था वो सब ऐड करके अभी मिक्स कर रहा है। उसके बाद जो है वो टमाटर, फिर ग्रीन पीस और आलू गोभी वो सब यहाँ पे ये किया। ग्रीन चिली हमने ज़्यादा कट करके ये किया था क्योंकि हमको तीखा खाना बहुत पसंद है, इसके लिए ज़्यादा ग्रीन चिली कट किया था। अभी ये सब मिक्स करने के बाद ही तो हो जाएगा। इतना अच्छा खुशबू आ रहा है ना, मुझे खाने को मन कर रहा है <laughs> रुकने को नहीं हो रहा है, ऐसा मतलब मस्त खुशबू आ रहा है। एक मिनट एक मिनट रुकने के बाद, एक मिनट नहीं रुका था, आधा मिनट ही रुका था, तो ऐसा हो गया। अभी हम उस वहाँ पे मिक्स करेगा ये आलू गोभी मटर। मुझे तो मटर बहुत पसंद है, कभी-कभी तो मैं मटर ऐसे ही खा लेती हूँ, मुझे इतना पसंद है। तो अभी पूरा मिक्स करेगा ये सब ना। उसके बाद चावल यहाँ चावल ये करेगा। तो मैं भाभी को बता रही थी, भाभी मैं चावल धो के देती हूँ, आप कैमरा कर दीजिए मुझे, वीडियो बना के दीजिए। नहीं, भाभी ने बताया, नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं करूँगी, तुम ही वीडियो करो और मैं चावल धो के देती हूँ। मैंने कहा, ओके भाभी, कोई बात नहीं, आप जो बोलेगी वही। तो अभी भाभी ने चावल धोया तो यहाँ पे ये किया। करने के बाद अभी ढक्कन लगाएगा। ढक्कन लगाने के बाद दो चीटी आएगा ना करके तो हो गया हमारा पुलाव। तो मैं खाऊंगी, मैं खाने का इंतज़ार कर रही हूँ कब से। अभी मैं पूछ रही थी भाभी को, भाभी और कितना टाइम लगेगा, मुझे भूख लग रहा है, खाने को मन कर रहा है, जल्दी जल्दी होएगा कि नहीं? तो भाभी ने कुछ आवाज़ ही नहीं किया और इशारे से बताया पाँच मिनट लगेगा, क्योंकि भाभी का आवाज़ नहीं आना मांगता है इसके लिए। भाभी ने इशारा करके बताया पाँच मिनट लगेगा और बता रही थी दो गिलास पानी इसमें ऐड करना पड़ता है, उसके बाद ही ढक्कन लगाना पड़ता है, क्योंकि भाभी नहीं बता सकती है, क्योंकि उसको शर्म आती है। इसके लिए मेरे को कुछ भी हो जाए, लेकिन मुझे बहुत ज़ोर से भूख लग रहा है और हमारा चला गया लाइट, जो अभी क्या करे क्या करे, अभी अंधेरे से ही ये करना पड़ रहा है, तो कोई बात नहीं, लेकिन फटाफट हो गया, पाँच मिनट भी नहीं लगा, जल्दी हो गया, मतलब बहुत जल्दी हो गया। तो अभी पूरा मिक्स करने के बाद मैं पहले खाऊंगी, उसके बाद हमारा जो है कलीजा, उसको आने तक मैं नहीं रुकूंगी, वो आके अकेले को खाएगा, मैं पहले खा के रुकूंगी। अभी गरम गरम जो खाएंगे ना उसका मज़ा, ओ हो हो हो। मैंने तो अभी खा लिया, तो अभी इसको खिलाती हूँ। कैसा लग रहा है? मैंने खुद बनाया हाथों से।
हम्म अच्छा लग रहा है मज़ा आ रहा है खाने को।
मज़ा आ रहा है खाने को, तो कोई बात नहीं, मैं खिलाती हूँ ना। आ करो करो, आ करो। <laughs> अच्छा लग रहा है, दूसरा खिलाती हूँ दूसरी बार, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। चलो आ करो, आ करो, आ करो, आ करो। अच्छा नहीं लग रहा है कि अच्छा लग रहा है तो खाओ ना, क्यों नहीं खा रहा है? वापस खिलाऊं? नहीं, मैं नहीं खिलाती हूँ, और खुद ही खा लो आप तुम।
मैं चम्मच से नहीं खाता हूँ हाथ से खाएंगे हाथ से अच्छा लगता है। तू मत खिला अभी चम्मच से।
<laughs>